आज हम बनाएँगे गाजर मूली हरी मिर्च का अचार। बहुत ही झटपट अचार बन जाता है, पंद्रह मिनट में अचार रेडी हो जाता है। चलिए बनाते हैं। दो गाजर ली हैं, दो मूली ली हैं और दस से बारह हरी मिर्च ली हैं और इसको अच्छे से हमने लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लिया है कुछ इस तरीके से। अब चलिए बनाते हैं इसे। एक चम्मच लेना है तवे पे हमें राई, सौंफ, दो बड़े चम्मच खड़ी धनिया, दस से बारह काली मिर्च, एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा मेथी दाना और इसको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। मसाले का कलर अब चेंज हो जाएगा। अब इसको ठंडा करने पर हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे और हमें इसे दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। अब गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। सरसों तेल लिया है हमने, फिर इसमें डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को अच्छे से पका लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे मूली और डालेंगे इसमें गाजर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गा, मूली गाजर को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, इसका क्रंच बना रहना चाहिए। फिर हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच एक चम्मच डालेंगे नमक, आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी सी डालेंगे हींग और इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें जो हमने मसाला तैयार किया था ना, वो मसाला हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स मिक्स करना है हमें। और जो ये ये अचार एक हफ, एक महीने तक आराम से चल जाता है। अब आप इसे एयर टाइट कंटेनर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। अचार के ऊपर आप तेल भर दें और ये अचार आराम से चल जाता है एक महीने तक और हमारा अचार टेस्टी अचार बनके तैयार है। अब हम इसे चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। अब हम इसे एक कटोरी पे सर्व कर लेंगे और हमारा टेस्टी अचार बनके तैयार है। बहुत ही मसालेदार रहता है, चटपटा अचार बनके तैयार है। Please like this video.